हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत बहुत ही खूबसूरत डबल पेटल के अपराजिता के फ्लावर के साथ और बहुत अच्छे से ग्रोथ शुरू हो चुकी है अपराजिता प्लांट पर। अपराजिता ही नहीं, सारे जो हमारे परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट है, रेनी सीजन में फ्लावरिंग करने वाले प्लांट हैं, उनमें बहुत अच्छे से ग्रोथ शुरू हो चुकी है फ्रेंड्स। और आज जिस प्लांट के बारे में मैं आपसे बात करने वाली हूँ वो बहुत ही खूबसूरत समर और रेनी सीजन में फ्लावरिंग करने वाला परमानेंट प्लांट है। और दो प्लांट है मेरे पास Tecoma की, और दोनों को मैं आपको दिखाऊंगी आज। और दोनों में से आप कौन से प्लांट को अपने टेरेस गार्डन में जगह दे सकते हैं या दोनों को दे सकते हैं, इसी के ऊपर आज का वीडियो है। तो वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो like, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं वो Tecoma बुश वैरायटी का प्लांट है। Tecoma ड्राफ्ट के नाम से भी जानते हैं इसको। और इसमें तीन चार कलर्स के फ्लावर वाले प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। येलो, ऑरेंज, पिंक, पर्पल आदि कलर के फ्लावर मिलते हैं इसमें। और ये दस इंच के पॉट में लगा हुआ है, सीमेंट के पॉट में। और इसके फ्लावर देखिए इस तरह से होते हैं, बहुत खूबसूरत। और समर और रेनी सीजन में इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग चलती है। तो ये हो गया Tecoma बुश। और अब आते हैं इस प्लांट के बारे में देखते हैं, इसको देखते हैं फ्रेंड्स। तो ये गोरी चोरी के नाम से जानते हैं इस प्लांट को, और येलो बेल भी बोलते हैं इसको। और ये भी Tecoma की ही वैरायटी है। और ये आपको रोड साइड देखने को मिलेंगे। इसके पत्ते देखिए, इसके पत्ते थोड़े बड़े होते हैं और ये जो बुश वैरायटी वाला Tecoma का प्लांट है उसके पत्ते छोटे होते हैं। दोनों में यही अंतर है। और, और ये जो गोरी चोरी का प्लांट है वो बड़ा हो जाता है हाइट में, और Tecoma का प्लांट होता है वो झाड़ी नुमा होता है, बुश घना बन जाता है, बड़ा नहीं होता, हाइट ज़्यादा नहीं होती इसकी। और ये गोरी चोरी का प्लांट तो आप देखे भी होंगे, रोड साइड में लगे होते हैं, बड़े बड़े ट्री रहते हैं। और दोनों में से कौन से प्लांट को आप लगा सकते हैं, तो मैं मेरे यहाँ तो दोनों प्लांट लगे हुए हैं। आप चाहे तो दोनों प्लांट को लगा सकते हैं। बस गोरी चोरी के लिए आपको बड़े पॉट की ज़रूरत होगी। कम से कम बारह से सोलह इंच के पॉट में लगाइए गोरी चोरी के प्लांट को। और ये जो Tecoma बुश है उसको आप आठ से दस इंच के पॉट में लगा सकते हैं। हर साल प्रूनिंग करने की ज़रूरत होती है फ्रेंड्स Tecoma बुश को। यदि आप छोटे पॉट में ग्रो कर रहे हैं तो आप स्प्रिंग सीजन जैसे ही आता है उस समय आप रिपोर्ट कर दीजिए। यदि आपको लगता है कि इसके रूट बाउंड हो चुके हैं तो इसको प्रून कर दीजिए रूट को, और ब्रांच को तो प्रून करना ही होता है फरवरी के मंथ में, तब हमारा प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। ये देख रहे हैं, इसको मैंने फरवरी के मंथ में ही प्रून किया था, लगभग एक महीना हो गया है प्रून किए, एक से डेढ़ महीना। और देखिए इसमें कितने अच्छे से ग्रोथ हो गई है और हेल्दी है कितना प्लांट।
एफिड भी लगते हैं इसमें, दोनों में लगते हैं। मिली बग का ज़्यादा अटैक होता है और छोटे छोटे एफिड होते हैं, वो लग जाते हैं तो समय समय पर नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूरी होता है। और परमानेंट प्लांट के लिए मैंने आप लोग को बताया है मिट्टी का रेशियो। आप 40 परसेंट मिट्टी लीजिए 20 परसेंट सेंड लीजिए 60 परसेंट हो गया और 40 परसेंट वर्मी कंपोस्ट मिला दीजिए। कोई भी कंपोस्ट यदि आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो कोई भी कंपोस्ट मिला दीजिए और आप मिट्टी तैयार कर लीजिए। दो मुट्ठी नीम खली डाल दीजिए। नीम खली नहीं है तो फंगीसाइड पाउडर डाल दीजिए एक आध चम्मच। बस ये तीन चीज़ें मिलाकर आप इसके लिए मिट्टी तैयार कर लीजिए और इस प्लांट को ग्रो कर लीजिए। कटिंग से इजीली प्रोपोगेट हो जाता है और नर्सरी में भी इनके प्लांट मिल जाते हैं पचास से साठ रुपए में इजीली। तो आप अपने चॉइस के हिसाब से इसको ऐड कर सकते हैं। सबसे बढ़िया मौसम होता है रेनी सीजन और स्प्रिंग सीजन इसको ऐड करने का और इसकी कटिंग ग्रो करने का। और फुल सनलाइट का प्लांट होता है ये दोनों प्लांट। यदि ग्राउंड में लगा है तो सारे दिन की सनलाइट ये बर्दाश्त कर लेता है समर में भी। और यदि आप टेरिस में पॉट में लगाए हैं कहीं भी पॉट में, तब आप ऐसे लोकेशन में रखिए गर्मी के सीज़न में जब तीन चार घंटे की सनलाइट मिले, डायरेक्ट सनलाइट ना मिले गर्मी के सीज़न में। बाकी सीज़न में ये फुल सनलाइट में चलता है ये प्लांट और बहुत अच्छे से ग्रोथ भी हो करता है। और समर और रेनी सीज़न में इसमें फ्लावरिंग देखने लायक होती है फ्रेंड्स। फर्टिलाइज़र ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, महीने में एक बार आप इसकी मिट्टी को गुड़ाई कर दीजिए और फर्टिलाइज़र दे दीजिए दो चार मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट या कोई भी कंपोस्ट। केमिकल खाद यदि डालना चाहते हैं तो एन पी के उन्नीस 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 बढ़िया रहता है। और वाटरिंग की बात करते हैं तो नमी वाली मिट्टी पसंद होती है इसको। जैसे आज मैंने सुबह पानी दिया था और अभी शाम के पाँच बजे हैं तो इसकी मिट्टी ड्राई हो गई है तो मैं अभी और दे दूँगी क्योंकि गर्मी तेज़ हो गई है फ्रेंड्स। और ओवर वाटरिंग ना करें, किसी भी प्लांट को ओवर वाटरिंग पसंद नहीं होता। तो बस यही care करना था इस प्लांट को। आप दोनों प्लांट्स में से आप दोनों को लगा सकते हैं और दोनों में से यदि एक लगाना चाहते हैं तो ये Tecoma बुश को लगाइए, ये ज़्यादा खूबसूरत रहता है और छोटे से पॉट में भी चल जाता है दस बारह इंच और इसके लिए थोड़ा सा बड़ा पॉट चाहिए होता है। और इसकी कटिंग मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने लगाई थी जब इसको मैंने प्रून किया था गोरी चोरी को। और ये इसके सीड पॉट भी हैं, ये देख रहे हैं, ये ये फलियाँ जैसे लगती है गोरी चोरी में और इसमें भी बनती है फलियाँ, Tecoma बुश में भी, दोनों में वैसे ही फलियाँ बनती है, दोनों एक ही फैमिली से है, बस ड्रॉफ और टॉल का फ़र्क है, एक ड्रॉफ वैरायटी है, एक टॉल वैरायटी है। और चलिए इसकी कटिंग मैं दिखाती हूँ आपको।
ये देखिए फ्रेंड्स, जब मैंने गोरी चोरी को प्रून किया था तो उसकी कटिंग मैंने लगा दी थी, चार पांच कटिंग, ये देख रहे हैं, और सभी में पत्ते निकल गए हैं, अच्छे से ग्रो हो गए हैं। सेपरेट कर दूंगी मैं किसी दिन। तो ज़रूर लगाइए इस प्लांट को, समर का बहुत ही बेहतरीन प्लांट है ये, समर में फ्लावरिंग करने वाला। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.